हलो दोस्तो आज के वीडियो में आप जानेंगे कि जिस परकार पेट्रोल के टूब विलर्स की वैलेटी 15 साल होती है तो क्या इलेक्ट्रिक वीकल्स की वैलेटी 15 साल होगी या उससे ज्यादा होगी ज्यादा तर देखने को मिलता है जो सोसल मीडिया या फिर यूट्यूब अगरा पर ज्यादा तर फेमस है कि एलेक्ट्रिक वीकल्स के ओपर कोई वैलेटी नहीं होने वाली है दोस्तो आज मैं आपको बता हूँआ कि ओला के केस में ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर जिनोंने लिया है उनकी वैलेटी क्या होने वाली है दोस्तो दोस्तो आगे बढ़न subscribe नहीं करते हैं दोस्तों प्लीज यार सब्सक्राइब करो support करो अपने भाई को अच्छी अच्छी वीडियो ओला से related आपको मिलती रहेंगी दोस्तों चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राजी कुमार और आप देख रहे हैं EVTEC तो दोस्तो आज मेरे पास मेरी गाड़ी Ola जो की मेरा स्कूटर है उसका RC मुझे आज डिलिवर्ड हुआ है दोस्तो और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि ये RC डैली में जैसा मैं डैली में रहता हूँ तो मेरे केस में ये RC मुझे केबल तेरा डिलिवरी के तेरा दिन बाद मुझे मिल गई है मेरा स्कूटर जब मुझे डिलिवर्ड हुआ उसके मातर तेरा दिन बाद मेरी RC मुझे मिल गई है और दोस्तो आप मैं से किश्पो कितने दिन में मिली है RC आपकी आपकी गाड़ी डिलिवर्ड होने के बाद comment box में जरूर बताईएगा और दोस्तो तो उसके उपर जो एक RC के उपर जो डिटेल दी हुई है पूरी उसमें एक डिटेल देखे मुझे थोड़ी सी काफी हैरानी हुई कि जैसे की petrol vehicles का टुविलर vehicle जो हते है petrol के उस पर 15 साल उसकी variety है दोस्तों सेम यही electric vehicles पर Gleich視aker जो मेरे electric scooter orla की RC आज मुझे levered हुई है उसमें भी बिल्कुल सेम 15 साल की है दोस्तों तो इसमें कुछ से ज्यादा फरक नहीं लगा हम लोको लग रहा था कि वेरेटी का कोई इशू नहीं रहने वाला है इलेक्ट्रिक वीकल में लेकिन हाँ है बिल्कुल है जितना पेट्रोल का टूविलर चलता था बाइक या स्कूटी या स्कूटर जो भी है फंदरा साल उतना ही आपका इलेक्ट्रिक भी चलने वाला है अब देख लो मैं स्क्रीन देखिए इसमें बिल्कुल प्रॉपर लिखा हुआ है कि पंदरा साल ही चले गया आपकी गाड़ी ठीक है दोस्तों तो यह जानकरी सायदी आपको यूट्यूब पर अभी तक किसी ने दी होगी बिल्कुल मैंने अपनी आर्शी का अन्बॉक्स कर दिया आपके सामने तो द